नमस्कार, SBT news में आपका स्वागत है। पेश है जोधपुर बीकानेर जिले की बड़ी खबरें। लॉकडाउन में मई जून माह के दौरान शराब और बियर की कम खरीद व बिक्री पर राज्य सरकार ने शराब की दुकान पर करीब 2.5 लाख रुपए का जुर्माना लगाया और कहा कि 15 दिन में जुर्माना जमा नहीं करवाया तो शराब बिक्री के लिए नहीं देंगे और लाइसेंस रद्द करवाने की कार्यवाही होगी। इसके खिलाफ हाई कोर्ट में दायर याचिका पर सुनवाई करते हुए वरिष्ठ न्यायाधीश विजय बिश्नोई ने रिकवरी आदेश पर रोक लगाई है और राज्य सरकार सहित जिला आबकारी अधिकारी नागौर को 4 सप्ताह में जवाब तलब किया है। बीकानेर जिले के नोखा थाना क्षेत्र में शुक्रवार सुबह टर्बो व बाइक के आमने सामने भिड़ंत में एक महिला की दर्दनाक मौत हो गई। पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार बाइक पर सवार एक युवक व महिला जा रहे थे, तभी सामने से आ एक टर्बो ने टक्कर मारी, जिससे युवक बुरी तरह से घायल हो गया, वहीं महिला की मौत हो गई। घटना नोखा अंडरब्रिज के पास की है। महिला के शव को मोर्चरी में रखवाया गया है। अभी तक मृतक महिला की शिनाख्त नहीं हुई है। राजस्थान हाई कोर्ट के न्यायाधीश विजय बिश्नोई ने जोधपुर के मथुरा दास माथुर अस्पताल के यूरोलॉजी विभाग के सह आचार्य डॉक्टर प्रदीप शर्मा को राज्य सरकार द्वारा निलंबित किए जाने के आदेश पर रोक लगा दी है और राज्य सरकार को नोटिस जारी कर जवाब मांगा है। डॉक्टर प्रदीप शर्मा की ओर से वरिष्ठ अधिवक्ता मघराज सिंघवी एवं भावित शर्मा ने हाई कोर्ट में पैरवी की। वहीं राज्य सरकार की ओर से अतिरिक्त महाधिवेशक मनीष व्यास ने पक्ष रखा। बीकानेर तकनीकी विश्वविद्यालय एवं विश्वविद्यालय अभियांत्रिकी एवं प्रौद्योगिकी महाविद्यालय के कार्मिकों की विभिन्न समस्याओं के समाधान के लिए प्रदेश कांग्रेस कमेटी के पूर्व सचिव राजकुमार किराड़ू के नेतृत्व में शनिवार को शहर के 50 स्थानों पर सांकेतिक सत्याग्रह किया जाएगा तथा कर्मचारियों के पक्ष में हस्ताक्षर अभियान चलाया जाएगा। प्रदेश कांग्रेस के पूर्व सचिव किराड़ू पार्क में सत्याग्रह करेंगे। इस दौरान कोरोना एडवाइजरी की पूर्ण पालना की जाएगी। जिला प्रशासन को इस संबंध में सूचना दे दी गई है। जोधपुर संभाग में पंचायत चुनाव को लेकर संभागीय आयुक्त डॉक्टर समित शर्मा ने कहा कि कोरोना काल में पंचायती चुनाव करवाना अपने आप में एक चुनौतीपूर्ण कार्य है, जिसको सफलता से निष्पादन करना है। उन्होंने बताया कि जोधपुर में बारिश के बाद सड़कों के मरम्मत का कार्य तेजी से किया जा रहा है, जिससे आम जन को इसका लाभ मिले और आवागमन की सुविधा सुगम हो सके। बीकानेर जिले में कोरोना संक्रमण अब घातक होता जा रहा है। संक्रमित मरीजों के साथ इससे होने वाली मौतों का आंकड़ा भी लगातार बढ़ रहा है। पीबीएम अस्पताल में चिकित्सकों के तमाम कोशिशों के बावजूद बुजुर्ग संक्रमित दम तोड़ रहे हैं, जो कि चिंता का विषय है। सीएमएचओ डॉक्टर बीएल मीना से मिली जानकारी के अनुसार बीती रात को 81 वर्षीय नरसिंह की मृत्यु हुई, जो कि 23 सितंबर को अस्पताल में भर्ती हुए थे। इस तरह जिले में कोरोना से होने वाली मृत्यु दर का आंकड़ा लगातार बढ़ रहा है। वहीं वरिष्ठ चिकित्सकों का कहना है कि जिनकी मृत्यु हो रही है वे पहले से किसी न किसी गंभीर बीमारी से पीड़ित हैं।
जोधपुर में कोरोना के बढ़ते संक्रमण की रोकथाम के प्रयास में जुटे नगर निगम, जिला और पुलिस प्रशासन की ओर से जन जागरूकता कार्यक्रमों का लगातार आयोजन किया जा रहा है। शुक्रवार को नगर निगम की ओर से एक साथ 7 स्थानों से जन जागरूकता रैली आयोजित की गई। इसमें जिला व पुलिस प्रशासन ने नगर निगम के साथ संयुक्त रूप से दुकानों, ऑफिसों, वाहन सहित अन्य कई स्थानों पर नो मास्क नो एंट्री के पोस्टर चिपकाए। विश्व फार्मासिस्ट दिवस के अवसर पर समाज में फार्मासिस्ट की भूमिका एवं कोरोना से बचाव व सावधानियां बैनर का विमोचन जोधपुर के संभागीय अध्यक्ष डॉक्टर समित शर्मा ने किया। इसके बाद गूगल मीट से फार्मासिस्टों से बात की। उन्होंने फार्मासिस्टों को मरीजों की बेहतर सेवा के साथ उच्च गुणवत्ता वाली जेनरिक दवा उपलब्ध करवाने का संकल्प दिलवाया। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के गृह जिले जोधपुर में लगातार भारी संख्या में मिल रहे कोरोना संक्रमितों और मौतों को देखते हुए जिला प्रशासन ने एक बार वापस वीकेंड लॉकडाउन लगा दिया है। शुक्रवार रात 10 बजे से लॉकडाउन शुरू हो गया, जो सोमवार सुबह 5 बजे तक जारी रहेगा। इस दौरान आवश्यक सेवाएं पहले लागू लॉकडाउन के समान ही जारी रहेगी। मारवाड़ में मानसून लगभग विदा हो गया है। अब मौसम शुष्क बने रहने के साथ ही गर्म हवाएं चलने लगी हैं। खेतों में खड़ी फसलों की कटाई आरंभ हो गई है। मानसूनी बारिश के आसार अब नजर नहीं आ रहे हैं। शहर में आज हल्के बादल छाए रहने के साथ ही तेज धूप भी खिली, उमस भी बरकरार है। मौसम तंत्र में किसी प्रकार का मानसूनी दबाव नहीं बनने से फिलहाल कोई बारिश की उम्मीद नजर नहीं आ रही है। भारत की कम्युनिस्ट पार्टी ने जोधपुर के अतिरिक्त जिला कलेक्टर को राष्ट्रपति के नाम एक ज्ञापन सौंपा, जिसमें जन विरोधी नीतियों को वापस लेने की मांग की गई। ज्ञापन में बताया गया कि केंद्र सरकार द्वारा लगातार किसान, मजदूर, नौजवानों और विद्यार्थियों के खिलाफ नीतियां बनाई जा रही है। वह सरकार लोकतंत्र की हत्या करते हुए पूंजीवादी वर्ग की सेवा में लग गई है। भीम आर्मी एकता मिशन ने जोधपुर के अतिरिक्त जिला कलेक्टर को राष्ट्रपति एवं मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के नाम का ज्ञापन सौंपा। भीम आर्मी संगठन को आजाद समाज पार्टी ने पूरे भारत में निजीकरण पर रोक व किसान विरोधी बिल रद्द करने, अंबेडकर पीठ बंद को लेकर देशव्यापी विरोध दर्ज करवाया। जोधपुर स्थित जय नारायण व्यास विश्वविद्यालय में सायंकालीन अध्ययन संस्थान में बीकॉम प्रथम वर्ष और विधि संकाय में बीबीए एलएलबी प्रथम वर्ष के लिए ऑनलाइन प्रवेश आवेदन पत्र भरने की अंतिम तिथि बढ़ाकर 30 सितंबर कर दी गई है। अभ्यर्थी विलंब शुल्क सहित 30 सितंबर तक आवेदन कर सकते हैं। जोधपुर जिले के पिपाड़ शहर पुलिस ने एक होटल से अवैध शराब बरामद कर एक आरोपी को गिरफ्तार किया। ग्रामीण पुलिस अधीक्षक राहुल बारहट ने बताया कि अवैध शराब की धरपकड़ अभियान के तहत पिपाड़ शहर थाना अधिकारी बाबूलाल राणा ने साथिन तिराहा स्थित भादरी राय होटल पर दबिश देकर देसी शराब के 34 पौवे व अंग्रेजी शराब के 31 पौवे तथा 13 बियर बोतलें पकड़े। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे तमाम बड़ी खबरों के साथ।
SBT news के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। धन्यवाद।